हेलो हाई आदाव नमस्कार सम्माने साथियों वेलकम टी योट्यूब चानल टेट पाइंट मोहम्मद इसफली के संग जैसा कि सर्विदित है कोविड नाइंटीन की दुत्ते लहर के कारण घोशित लोकडाउन की अवधी में आवश्यक वस्त्वों की आपूर्ती हेतू एव लेकिन ये इपास ऑनलाइन किस प्रकार से बनाए जाएंगे किस प्रकार से आवेदन किये जाएंगे इस पर हम आज बाचित करेंगे साथ ही इसको ऑनलाइन भर कर दिखाएंगे यदि आप लिंक के माध्धम से फॉर्म भनना चाहें तो लिंक आपको डेस्क्रिप्शन आवस्चक वस्तों की पूर्ति के आम जन तक नहीं पहुंच पा रही हैं तो इसकी सिकायत कहां करेंगे इस पर आज हम चर्चा करेंगे साथ ही संस्थागत एक संस्था आवेदक सहित कितने कार्मिकों का आवेदन कर सकते हैं इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही इपास के ल यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शविस्क्राइब करें, साथ ही शेयर भी करें, शेयर करने से ग्यान गड़ता नहीं, ग्यान बढ़ता है, तो चलते हैं, साथ ही यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल के वाटसप ग्रूप से जुड़ना चाहते हैं, तो डेस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के मादम से जुड़ सकते हैं, तो चलते हैं, विसे हैं हमारा कोविड-19, दुत्य लहर के करण, गोशित लोगडाउन की अवदी में, आवश्यक वस्तों की आप पूर्ती, सेवाओं की आप पूर्ती है, तो एपास ऑनलाइन ज कर सकता है, और जिसको एक जन्पद से दूसरे जन्पद में जाना हो, या जन्पद में किसी जगा जाना हो, तो वो आविदन कर सकता है, दूसरा यदि किसी छेत्र में आविश्यक वस्तों की आप पूर्ती नहीं हो पा रही है, तो वो सिकायत कहां कर सकता है, वो 1076 नमर पर डाइल कर सकता है और संस्थागत पास एक संस्था आवेदक सहित कितने कार्मिक एक साथ आवेदन कर सकते हैं तो इसमें आवेदक सहित पांच कार्मिक एक साथ आवेदन कर सकते हैं संस्थागत संस्था के रूप में और एपास में क्या-क्या लगा सकते हैं तो एपास में पैन कार्ड आधार कार्ड डियल आधी लगा सकते हैं तो चलते हैं वीडियो के मैन पॉइंट पर किस प्रकार से हम आवेदन कर सकते हैं तो चलते हैं आवेदन करने के लिए अब आप अपने मोबाइल के किसी भी क्रॉम ब्राउजर में जाएंगे और वहाँ पर सर्च बार में लिखेंगे यूपी एपास आउनलाइन उसके बाद यहाँ पर सर्च करेंगे सर्च करने पर आप स्क्रॉल करेंगे इसे उपर स्क्रॉल करते चले जाएंगे और जब तक यह ना है लिखा हुआ we come to e-pass UP इसको आप किलिक करेंगे किलिक करने पर right corner by 33 line मिलेंगी इसको किलिक करेंगे उसके पश्चाथ apply e-pass करेंगे को apply करेंगे और यहाँ पर registration form खुल कर आ जायेगा इसको हम जूम कर देते हैं यह हो गया जूम अब यहाँ हम कोई भी नम्मर फिलप करेंगे 975897 7249 यह फिलप कर दिया अब यहाँ हम कैप्चा भरेंगे 7859 इसके बाद जनरेट और ओटीपी को करेंगे अब यहाँ से हम इसका ओटीपी आ गया होगा ओटीपी देखते हैं यहाँ ओटीपी इस ओटीपी को हम यहाँ पेस्ट कर देंगे समिट बटन दबा देंगे और यहाँ पर एप्लिकेंट नेम यहाँ आप नाम भरेंगे म, ओ, ह, ड, बहुम्मद, योसुफ, अली उसके बाद यहाँ एज पर क्लिक करेंगे डेट और बर्द जो आप चाहें उसे कर सकते हैं मैं एज पर कर रहा हूँ यहाँ 41, 42 जो भी कर दीजिए और यहाँ पर मेल करेंगे यहाँ पर आप कम्प्लिट एड्रेस यहाँ अपना आप कम्प्लिट एड्रेस भरेंगे C, H, A, M, जमन, कलोनी, मेरट यहाँ आप सलक्ट करेंगे और पास एरिया भरेंगे विदिन डिस्ट्रिक्ट यदि आप जन्पद के अंदर गाता है काम कोई भी काम है तो आप डिस्ट्रिक फर्स्ट आप्शन को भरेंगे यदि आप का काम जन्पद से बाहर है तो आप A, Cross, District करेंगे तो मैं A, Cross, District कर देता हूँ और यहाँ पर सलक्ट एरिया सलक्ट डिस्ट्रिक आप एप्लिकेंट तो आपका कौन सा जन्पद है जहां आप रहते हैं उसको आप यहाँ से सलक्ट करेंगे मेरिट कर दिया अब जहां चनपत में आप जाना चाह रहे हैं हापर सेलक्ट कर दिया मैंने इसके बाद यहां पर पास फोर्ट सेल्फ और्गिनाइजेशन जिसमें व्याप करना चाहें तो मैं यहां सेल्फ करना चाहूंगा क्योंकि मैं सेल्फ कर रहा हूं धस्मापोईंट स्वास्ते सिवन के स्वास्ते सीव सहित अदाल्टि कारिये है तोो मैं यहां पर आपात रालीन प्रीजन ड॥ा कलिये करूंगा क्योंकि इसके लिए कोई डोकुमेंट्स एक अप्लूट नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद 11 पॉइंट सर्विस डेस्क्रेप्शन रीजन परपज तो किस कारण से कर रहे हैं तो यहां उस कारण को बरेंगे आप मैं बार देता हूं अमर्जंसी परपज लिख देता हूं उसके बाद है बारमा प्लेस और विजिट कौन से किस जनपद में कौन से स्थम पर जाना चाहते हैं तो आप यहां पर लिख देंगे मैंने लिद्या गड़ मुक्तिसर रहा पूर फ्रॉम डेट यहां आप डेट लिख देंगे छेतारिक और यहां और आईडी प्रूफ टाइटल पैंट कार्ड यहां मैं पैंट कार्ड एप्लाई करूंगा और उसके बाद ह हमारा सौलमा पॉइंट आजाता है सौलमा पॉइंट में हमें जिस पैंट कार्ड करा है हमने यहां पर प्रूफ लगा रहे हैं तो प्रैंट कार्ड का ही हम यहां पर अप्लोड करेंगे बसरते उसका जो साइज है 200 कवी होना चाहिए यदि ज्यादा होगा तो अप्लोड न फोटो में पहुंचते हैं और फोटो में पहुचने पर हम पहुचते हैं यहां आ जाते हैं और यहां आने पर हम Pen Card को यह क्लिक कर देते हैं उसके बाद 17 में पाइंट मा जाते हैं Applicant Photo Max Size इसमेंज का Size जो होना चाहिए इमेज का 100 KB का होना चाहिए अने था आपका रिजक्ट हो जाएगा अपलोड नहीं हो पाएगा चलिए इसे एपलाई करते हैं और फोटो में पहुंचते हैं फोटो में पहुंचने के बाद हम अपना इस फोटो को कलिक कर देते हैं और अब आजाता है अठारमा वाइकल टाइप यहाँ वाइकल कौन सा है आपका टू वीलर है चार है ट्रेप है जीप है जो भी आप यहाँ से भरेंगे तो मैं उसका टू वीलर कर देता हूँ और उसका नमबर भी भर देता हूँ अब यहाँ आप जाएंगे नीचे आई वी के सामने एक square है इसको आप check करेंगे और नीचे आपके नीचे दीख रहा होगा submit button इसको आप click कर देंगे click करने पर अब आपके जामने दीख रहा होगा आपको your application for e-pass is submitted successfully with regard number इतना please check status download your e-pass from tech track your application option on home page of portal तो इस प्रकार चे हमारा ये successfully हो चुका है अब हम इसको check करेंगे check कहां से करेंगे अब हम फिर इसको हमें वापी जाना पड़ेगा पहले हम इसका number screenshot कर लेते हैं ताकि हमें ये number लिखना है अब यहां आ जाते हैं हम management system और track your application यहां हम अपने application को मालूम कर सकते हैं कि हमारी application कहां तक forward हुई है हम track your application को click करेंगे यहां पर registration number भरेंगे यहां पर registration number है हमारा 1-3-8-000-915 1-3-8-000-915 और आप यहां पर हम अपना mobile number भरेंगे 97 98 97 92 और यहां हम search बार दीख रहा होगा search your application इसको हम करेंगे तो यहां आपको पूरा status इसका दीख जायागा status your application तो इसका पूरा status दीख जाता है या भी हमारी यह pending है उसके बाद यह successfully आ जायेगा या जो भी कारण reject है उसका कारण यहां पर आ जायेगा तो जो भी reject का कारण आए उसको आप सुधार करके दुबारा apply कर सकते हैं लेकिन दुबारा जो होगा वो 24 गंटे के 24 गंटे के बाद apply कर सकते हैं या आप दूसरे नमबर से कर सकते हैं जो भी घर का आपका नमबर हो इसको आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सबिस्क्राइब आवशे करें टाइड पाइंट बाइ महममध इस्वरे पाइंट बाइ महममध इस्वरे